BHU में हो रही है मनुस्मृति लागू करने की पढ़ाई। सोशल मीडिया पर लोग दे रहे हैं सबसे बड़ी प्रतिक्रिया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं the thing. आपको बता दें कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में मनुस्मृति को किस प्रकार लागू किया जाए, इसके लिए एक नई एडवर्टाइजमेंट की रिक्रूटमेंट आई है। वहां पर मनुस्मृति को भारतीय समाज के अंदर में किस प्रकार लागू किया जाए, इस कोर्स के तहत तमाम शिक्षकों की भर्ती की जा रही है। ऐसे में आप समझ पा रहे हैं कि जहां पर इस देश के अंदर में भारतीय संविधान है और संविधान के माध्यम से पूरा देश चलता है, ऐसे में मनुस्मृति को किस प्रकार भारतीय समाज के अंदर में लागू किया जाए, इस विषय को लेकर BHU के अंदर में अगर भर्तियां होती है, शिक्षकों की भर्ती होती है, तो कितना ये गंभीर विषय है। और इसी गंभीर विषय को लेकर लगातार सोशल मीडिया पर यह तस्वीर वायरल हो रही है, जो धर्मशास्त्र विभाग से ये रिक्रूटमेंट आया है, जिसके एडवर्टाइजमेंट की तस्वीर आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और इस तस्वीर को लेकर लगातार लोग सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। आप समझ पा रहे हैं कि लगातार कितनी बड़ी ये बात हो जाएगी कि इस देश के अंदर में मनुस्मृति लागू हो जाए। और मनुस्मृति लागू होने के बाद में हम देख रहे हैं कि जिस प्रकार भारतीय संविधान के पहले जो संविधान था, जिसको मनुस्मृति कहा जाता है, इस देश का जो बहुसंख्यक लोग है, जो बहुजन समाज है, एस सी एस टी और ओबीसी समाज से आने वाला जो बहुसंख्यक समाज है, इन तमाम लोगों को शिक्षा लेने का अधिकार नहीं था, ज्ञान लेने का अधिकार नहीं था, धन संचय करने का अधिकार नहीं था, यहाँ तक कि शस्त्र रखने का अधिकार नहीं था, और इन तमाम अधिकारों के साथ साथ राजा बनने का अधिकार नहीं था। ऐसे तमाम चीजों को लेकर जो प्रतिबंधक लगाए गए थे मनुस्मृति के माध्यम से, और उन तमाम चीजों को लिखाया गया था, जिन चीजों को बयां करना भी नामुमकिन और मुश्किल बन चुका है। ऐसे में इस मनुस्मृति के माध्यम से किस प्रकार भारत को चलाया जाए, किस प्रकार भारत के अंदर मनुस्मृति को लागू किया जाए, ऐसे विषय को लेकर इस देश के अंदर में अगर पढ़ाई होती है, इस देश के अंदर में शिक्षा दी जाती, तो आप सोच पा रहे होंगे कि ऐसे बड़े-बड़े संस्थानों के अंदर में किस प्रकार के जातिवादी दूषित मानसिकता के, संकीर्ण मानसिकता के लोग रहते होंगे, किस प्रकार की ये सोच रखते होंगे। लेकिन इस देश के अंदर में हम देखें तो एक तौर पर हम देखते जहां पर भारतीय संविधान को मानने वाले लोग भी हमको देखने को मिलते हैं, जो चाहते हैं कि इस देश के अंदर में समता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुता प्रस्तापित हो। ऐसे में जहां पर मनुस्मृति को लागू करने की पढ़ाई की जाती है, मनुस्मृति को लागू करने के लोग लगातार शिक्षकों की भर्ती ले रहे हैं, ऐसे विश्वविद्यालयों के अंदर में किस प्रकार की ये लड़ाई चल रही है। ये लड़ाई साथियों कोई नई नहीं है, ये तकरीबन पांच हजार सालों की लड़ाई हमको नजर आती है, जहां पर तथागत गौतम बुद्ध ने सबसे पहले इस खड़ी वर्ण व्यवस्था के ऊपर में प्रहार किया था और उन्होंने बताया था कि इस देश के अंदर में जो वर्ण व्यवस्था चल रही है, इस वर्ण व्यवस्था को हमको आड़ी करना है। जहां पर हमको देखने को मिलता है सबसे पहले हमको जो ब्राह्मण नजर आता है, उस दूसरे नंबर पर हमको क्षत्रिय नजर आता है, तीसरे स्थान पर हमको वैश्य नजर आता है, और चौथे स्थान पर इस देश का जो एस सी एस टी और ओबीसी समाज है, जो बहुजन समाज है, वो कहीं ना कहीं शूद्र इस स्थान पर हमको नजर आता है। ऐसे में ये तीनों का जो वर्चस्व कहीं ना कहीं इस देश के बहुसंख्यक लोगों पर था।
ऐसे में इनको किसी भी प्रकार के हक अधिकार नहीं दिए गए थे, शिक्षा का अधिकार नहीं था। जैसे जैसे मैंने आपको कहा कि इनको, इन लोग, तमाम लोगों को शिक्षा का अधिकार नहीं था, ज्ञान संचय करने का अधिकार नहीं था, धन संचय का अधिकार नहीं था, शस्त्र हाथ में लेने का अधिकार नहीं था, राजा बनने का अधिकार नहीं था। इन तमाम अधिकारों से इन्हें वंचित किया गया था, गुलाम मानसिकता वाला बनाया गया था, गले में मटका और कमर में झाड़ू, इतने बर्बरता के साथ में इनके साथ में व्यवहार हुआ है और कई हजारों सालों तक के इनके साथ में इस प्रकार का व्यवहार हुआ। इसके बाद में जब इस देश के अंदर में भारतीय संविधान आया, डॉक्टर babasahabambedkar ने इस देश को जब संविधान दिया, तब जाकर इन तमाम लोगों को इंसान होने के बाद में इंसान की तरह जिंदगी जीने का मौका मिला है। और ऐसे में तमाम इस देश के अंदर में ऐसी बातचीत हो रही है और ऐसे विषय को पढ़ाया जा रहा है, फिर से इनके, इन तमाम लोगों के गले में मटका और कमर में झाड़ू किस प्रकार है, ऐसी मानसिक, मानसिकता को लेकर भी इस देश के अंदर में पढ़ाई की जाती है। ऐसे लोगों की, शिक्षकों की अगर भर्ती की जाती है तो हम किस देश को किस दिशा में लेकर जा रहे हैं, ये सबसे गंभीर सवाल बना हुआ है। आप इन तमाम लोगों को प्रश्न करेंगे कि आप इस manusmriti को आखिर क्यों लागू करना चाहते हैं, क्यों इसकी आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो जरूर ही अपना तर्क इस प्रकार देंगे कि ये बताएंगे कि manusmriti के अंदर में जिस तरीके से जो कुरीतियां है, जो गलत चीजें तमाम खासतौर पर शूद्र समाज के लिए लिखी गई है, जिसको संवैधानिक रूप से एस सी, एस टी और ओबीसी किया कहा जाता है, इनके लिए जो गलत चीजें लिखी गई इसकी हम पढ़ाई करना चाहते हैं, इनके बारे में हम जानना चाहते हैं, इसलिए इन चीजों को हम, अ, कोर्स के माध्यम से पढ़ाना चाहते हैं, विश्वविद्यालय के अंदर में कोर्स के माध्यम से शिक्षकों की भर्ती करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल यह उठता है कि अगर इस देश के अंदर में manusmriti लागू करने के लिए लोग अगर काम कर रहे हैं, तो ऐसे में इस देश के अंदर में भारतीय संविधान को लागू करने के लिए जो लोग काम कर रहे हैं, जिनको आम्बेडकराइट कहते हैं, जो बाबा साहब को खास तौर पर मानने वाले लोग कहने के देखने को मिलते हैं, आखिर इनकी क्या जिम्मेदारी बन जाती है। बाबा साहब का जो भारतीय संविधान अगर जिंदा रहेगा तो इन देश का जो बहुजन, बहुजन समाज है और ये जो देश है यमन चैन और सुख चैन की जिंदगी जी पाएगा। तमाम इस देश के अंदर में समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय प्रस्तापित होगी और देश के अंदर में तमाम जो इंसान है वो इंसानों के जीवन जी पाएंगे। ऐसे में बहुजन समाज से आने वाले तमाम लोग, इनकी क्या जिम्मेदारी बनती है, संविधान को किस प्रकार इनको मानना पड़ेगा या फिर संविधान को किस प्रकार अमल में लाएंगे, इनकी क्या जिम्मेदारी होगी, ये तमाम सवाल बने हुए हैं। खासतौर पर ऐसे बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों के अंदर में अगर बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं तो आखिर इनको किन विषयों पर रिसर्च करना चाहिए, किन विषयों पर इनको बातचीत करना चाहिए, किन विषयों पर इन्हें चर्चा करनी चाहिए, जिसके कारण तमाम जातिवादी दूषित मानसिकता और manusmriti को लागू करने वाले लोगों के मुंह बंद हो जाए। आप क्या सोचते हैं ऐसे तमाम वीडियो को लेकर? इस प्रकार के जो रिक्रूटमेंट और एडवर्टाइजमेंट लगातार सोशल मीडिया पर चल रहे हैं और बड़े-बड़े वि-, विश्वविद्यालयों के अंदर में, संस्थानों के अंदर में चीजें चल रही है, तो आप आखिर किस प्रकार के इन तमाम जो लोगों के ऊपर में आपकी प्रतिक्रिया होती है, वो प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर बाबा साहब को आप मानने वाले हैं तो बाबा साहब को मानने वाले लोगों की इस तमाम मसलों को लेकर क्या प्रतिक्रिया होगी, प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे the thing के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।